Hi guys, my name is Nitish and you're welcome to my YouTube channel इस वीडियो में भी हम लोग अपना 100 days of deep learning playlist continue करेंगे हमने last वीडियो में gated recurrent units पढ़ा था, GRUs और आज की वीडियो में हम वहीं से continue करेंगे आज की वीडियो का topic है deep RNNs ठीक है, so deep RNNs को ही stacked RNNs भी बोला जाता है so basic concept is कि आप कैसे multiple layers of RNNs stack कर सकते हो in order to solve थोड़ा complex type of problem तो वीडियो में हम लोग पहले detail में इस concept को समझेंगे मैं आपको इसके पीछे का architecture समझाऊंगा और फिर एक code example के through I'll try to present the idea कि आप कैसे एक problem के ओपर deep RNNs को apply कर सकते हैं तो छोटा सा sweet सा topic है चल्दी से इसको cover करेंगे so let's start the video चलो guys let's start with deep RNN अब deep RNN पढ़ने के लिए हम थोड़ा पीछे जाएंगे और इस playlist में अगर आपको याद होगा जो सबसे पहला neural network हमने cover किया था वो था ANN हम ANN से related concept पढ़ेंगे so अगर आपको याद होगा I'm pretty sure मैंने किसी वीडियो में तो आपको ये tool दिखाया था जहाँ पर आप browser के अंदर एक neural network को train कर सकते हो तो हम क्या करेंगे हम एक toy data set लेंगे which is this spiral data set और हम इसके उपर neural network को train करने की कोशिश करेंगे हमारा goal है कि इस data के अंदर जो pattern है हम उसको map करना चाहते है with the help of a neural network देखके समझ में आ रहे है कि ये जो data set है ये थोड़ा complex है non-linear है इसको map कर पाना थोड़ा सा difficult होगा जो भी है हम लोग अपनी training को start कर रहे है with this neural network इस neural network में हमारे पास ये हमारा input layer है ये हमारा hidden layer है जिसमें चार units है या neurons है और ये हमारा output layer है अब you can see training start हो गई almost 800 epochs हमने cross कर लिया बट कुछ ऐसा effective result हमें नहीं दिख रहा ज़्यादतर region orange label हो रहा है और बहुत थोड़ा बहुत blue label हो रहा है clearly हमारा जो neural network है वो अच्छा perform नहीं कर रहा है अब अगर इस point पे मैं आप से पूछू कि आपको अगर improvement लानी है तो आप क्या करोगे most likely आपका answer होगा कि ये जो hidden layer है इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं neurons बढ़ा सकते हैं तो हमने दो neurons बढ़ा दिये और training start कर दी let's see कुछ improvement आता है की ने अब improvement अगर आ रहा है तो क्यों आ रहा है improvement जैसे कि थोड़ा बहुत you can see थोड़ा improvement तो आ रहा है तो ये improvement इसलिए आ रहा है because आपने अपने neural network का जो representative power है as in जो representation power है उसको अपने improve कर दिया आपने और complexity बढ़ाई अपने neural network की जिसकी वज़े से वो data के अंदर के patterns को और effectively खोज पा रहे what if मैं बोलू कि अभी भी sufficient नहीं है कि हम इसको और improve कर सकते हैं तो I guess आप बोल पाऊगे कि हम एक काम कर सकते हैं rather than having just one hidden layer we can have one more hidden layer with same number of neurons और अब अगर मैं इस model को train करू improvement, again why? because आप जितने ज़्यादा hidden layers और जितने ज़्यादा nodes add कर रहे हो आप अपने neural network का जो complexity है उसको increase कर रहे हो and उस increase of complexity की वज़े से जो representation power है आपके neural network का वो improve होता है और results भी improve होते हैं, you can see काफी कोशिश कर रहे है हमारा neural network to track this data तो यहाँ पर हमने जो concept लगाया कि हमारे पास एक basic level ANN था, उसमें हम लोगों ने और layers add कर करके थोड़ा और complex neural network बनाया so that हम better समझ पाए हमारे data को यह same concept आप RNNs में भी use कर सकते हो और जब आप RNNs में यह same concept को use करते हो तो उसी को हम बुलाते हैं deep RNNs ठीक है तो एक बार समझने के लिए deep RNNs क्या होता है एक बार हमें पहले normal RNNs को देखना पड़ेगा थोड़ी दिर के लिए माल लेते हैं कि हम लोग sentiment analysis का task perform कर रहे हैं जहां पर हमें एक review दिया गया है किसी movie का और हमें बताना है कि वो positive है या फिर negative है ठीक है तो थोड़ी दिर के लिए माल लेते हैं कि हमारे सारे के सारे reviews पांच words के हैं तो RNNs का architecture बहुत simple होता है मैंने आपको बता भी रखा है RNNs में आप यहां से अपना current word भेजोगे review का यहां से आपको previous time step का output मिलेगा जिसको हम ht-1 बोलते हैं यहां पर इनके बीच में एक tan operation होता है और फिर यहां से आपको आपका output मिलता है for the next time step जिसको हम ht बोलते हैं और फिर यहीं पर आप एक sigmoid लगा करके अपना output निकाल लेते हो यह मैंने आपको block बनाया के दिखाया था अगर आप इसको unfold करो since हमारे पास 5 words हैं तो total time steps 5 होंगे तो अगर आप इसको unfold करो तो यह architecture कुछ ऐसा दिखाई देगा so for each time step we will have one block यहां से आपको अपने पहले review का first word मिलेगा यहां से आपको अपने पहले review का second word मिलेगा third word मिलेगा fourth word मिलेगा और last word मिलेगा यहां से आपको आपका previous time step का output मिलेगा इसको आप आगे भेज़ते जाओगे like this और यहां से यह output आप निकाल सकते हो right, this is like unfolding your RNN in time अब what if हमारा यह जो RNN है यह unfortunately sentiment analysis सही से करनी पा रहा है जो accuracy है वो बहुत low आ रहा है in that case what you can do is कि आप यहां पर और hidden layers add कर सकते हो अब यहां पर आप देखो यह जो है यह आपका input layer है और यह जो है यह kind of आपका hidden layer है तो what you can do is you can stack one more RNN cell जैसे यहां पर you can put one more RNN cell ठीक है और इसको भी जब आप unfold करोगे तो यह भी five times unfold होगा like this इसको भी पिछले time step से हमेशा input मिलेगा और इसका भी output निकलेगा the only difference with this hidden layer would be कि इसको माल लेते हैं यह hidden layer 1 है इसको माल लेते हैं यह hidden layer 2 है तो hidden layer 1 को आप directly input layer से input दे रहे थे but hidden layer 2 को जो input मिलेगा वो hidden layer 1 से मिलेगा like this like this like this और फिर similarly यहां से आपको output मिलेगा hidden layer 2 का जहां पर अगर आप चाहो तो एक third hidden layer add कर सकते हो like this जहां पर फिर से previous time step से भी input मिलेगा और यहां से फिर से output and now there is no limit to this architecture इस तरीके से आप vertically कितने भी hidden layers को stack कर सकते हो ठीक है और आप अपने RNN का जो complexity है वो बढ़ा सकते हो representation power है बढ़ा सकते हो ताकि आप और ज्यादा complex problems को solve कर पाओ and this is the basic idea behind deep RNN deep RNN is nothing but stacking one RNN cell on top of each other ठीक है and then unfolding all of them in time that is how deep RNNs work तो यह तो मैंने आपको एक बहुत छोटे level पे watt प्रोवाइड कर दिया अब हम लोग बहुत detail में यह पूरा architecture समझने की कोशिश करेंगे कि यह किस तरीके से design होता है और इस पूरे system में information का flow कैसे हो रहा है तो guys हमने basic idea तो ले लिया deep RNN का अब हम लोग थोड़ा और गहराई से इस topic को समझेंगे तो सबसे पहले मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि एक deep RNN का architecture कैसा दिखाई देता है और यह समझने के लिए पहले हम लोग थोड़ा सा simple जो RNN होता है उसको एक बार फिर से देखेंगे with the help of a small problem the problem is sentiment analysis जहाँ पर हमारे पास यह तीन reviews है कोई मतलब नहीं in reviews का बस मैंने example के लिए लिया है और यह उनका sentiment है one का मतलब positive sentiment zero का मतलब negative sentiment यहाँ पर you can see सारे reviews तीन तीन words से मिलाके बने है और यहाँ पर हर word को अगर आप चाहो तो one hot encoding के through तीन numbers के through represent कर सकते हो जैसे cat को आप one zero zero बोल सकते हो mat को आप zero one zero बोल सकते हो और rat को आप zero zero one बोल सकते हो ठीक है तो हर बार हमारे RNN के अंदर एक word जाएगा at each time stamp total जो time steps या time stamps होंगे वो three होंगे because हमारे सारे के सारे reviews में देरा three words तो this is my setup so I guess आपको पता है कि एक RNN कैसे काम करेगा एक RNN cell होगा उसमें आप जब आप first review की बात कर रहे हो तो first time step पे cat जाएगा तो यहां से आप entry करवा होगे 100 का यहां से आप एक रैंडम नंबर या फिर 0 का vector भेज सकते हो लिए से मैं 0 का vector भेज रहा हूं also मैंने मान लिया है कि इस RNN cell के अंदर there are three units और neurons ठीक है that is why इस vector का size 3 है अब यहां से output निकलेगा और वो अगले time step पे जाएगा अगले time step पे हम mat को भेजेंगे तो यहां पे 010 जाएगा फिर output निकलेगा third time step पे जाएगा यहां से हम rat को भेजेंगे और finally यहां से हम output calculate कर लेंगे ठीक है तो यह हमारा हो गया unfolding बट अगर आपको architecture समझना है तो आपको ऐसे समझना पड़ेगा कि आप देख पाओ कि इस RNN cell के अंदर क्या चल रहा है तो मैं एक बार architecture draw कर रहा हूँ तो basically हमने जैसा बोला कि हमारा जो input है वो three dimensional vector है और हमारा जो RNN cell है उसके अंदर तीन units है और यह हमारा output है तो output में एक unit है sigmoid ठीक है क्योंकि one और zero निकालना है तो architecture हमारा कुछ ऐसा है यह मैंने आपको RNN वाले वीडियो में भी बना के दिखाया था this is a fully connected layer this is also a fully connected layer यहां से मैं output मिल रहे और एक खासियत क्या होती है RNN कि आपका यह connection होता है जिसको हम feedback loop बोलते है या फिर हम लोग state बोलते हैं so this is a three cross three connection अगर आप इसको समझना चाहो कि यह काम कैसे कर रहा है तो मैं आपको दिखाता हूँ हर time step पे क्या चलेगा तो हम पहले time step के अगर आप बात कहते हैं this is the first time step ठीक है सबसे पहले हम लोग का यह one zero zero जाएगा तो यहां पे one होगा यहां पे zero होगा यहां पे zero होगा यह information यहां पे flow करेगा also यह जो zero zero है यह भी system में यहां से enter करेगा ठीक है this is like a three cross three connection मतलब zero यहां भी जाएगा यहां भी जाएगा और यहां भी जाएगा similarly यह वाला zero यहां भी जाएगा और यहां भी जाएगा यह वाला 0 भी यहां जाएगा यहां जाएगा 3 cross 3 है basically अब क्या होगा इस पूरे के calculation से this is time step 1 by the way इस से यहां पर एक output निकलेगा यहां पर एक output निकलेगा यहां पर एक output निकलेगा ठीक है तो अब हम लोग जा रहे है time step 2 में this is time step 2 यहां पर आपका input हो जाएगा यह 010 ठीक है तो यह 010 यहां पर जा रहा है और मैं थोड़ा सा आगे बढ़ा के सब कुछ को लिख रहा हूँ so that visible रहे यह वही तीन nodes है अब इन तीनों का जो output है वो यहां पर जाएगा again via 3 cross 3 connection this is a 3 cross 3 connection ठीक है फिर यहां से हमें output मिलेगा और वो t equal to 3 में जाएगा यहां से 0 0 1 rat का input मिलेगा और इसको मैं थोड़ा सा दूर फिर से बना रहा हूँ और यह connection है यह connection है और फिर यहां से हमें यह 3 cross 3 का फिर से मिल रहा है अब finally जब टीन time steps पूरे हो गए तो यह तीनों निकलेंगे और हमारे output sigmoid में जाएंगे और यहां पे हमें अपना output मिलेगा ठीक है तो this is how the information flows inside a RNN ठीक है the main thing is that there is this feedback loop which is a 3 cross 3 connection ठीक है अब हमने क्या decide कि हम सिर्फ एक RNN cell नहीं use करेंगे instead we are going to use two RNN cells or two hidden layers so basically the architecture would become like this let me show you so since there are two RNN cells तो this is the first one यहां से आपका cat जा रहा है यहां से आपका mat जा रहा है और यहां से आपका rat जा रहा है बढ़ हम यहां पे output ना लेने के बदले हम हर time step पे output बाहर निकाल रहे है और अगले RNN cell में दे रहे है इसको भी अपना input मिल रहा है और यहां से हम finally output calculate कर रहे है this is the setup ठेक है तो अब मैं इसका architecture बनाके दिखाता हूँ कि यह कैसा दिखाई देगा तो इस case में थोड़े के लिए माल लेते हैं कि यह जो RNN cell है इसमें हमारे 3 units है और यह जो RNN cell है इसमें माल लो 2 units है अलग-अलग units possible है same भी हो सकते हैं अलग भी हो सकते हैं तो अब हमारा जो architecture होगा वो ऐसा दिखाई देगा input में अभी भी तीन चीज़े है उसके बाद हमारा पहला RNN आया this is a 3x3 connection ठीक है there is this feedback loop then we have one more hidden layer and there is a 3x2 connection and again there is a feedback loop and now we have the final output layer and this is where we get our output तो यह वाली चीज़ नई आयड होगी ठीक है अब इस नई चीज़ के आयड होने से हमारा जो architecture है जब आप उसको unfold करोगे वो कैसा दिखाई देगा let me show it to you so time step 1 में आप माल लो this is the setup this is the setup this is time step equal to 1 यहाँ पे हम cat का input भेज रहे है ठीक है यह input flow किया और by the way यह वाला input और यह वाला input पहले से आ रहा होगा यह पहले से आ रहा होगा या तो random numbers होंगे या zero होंगे ठीक है अब यह जो है यह हमें यहां से मिल रहा है ठीक है तो यह हो गया यह हो गया यह हो गया ठीक है और यह जो connections है वो यह वाला हो गया ठीक है अब इस पूरे connection की वज़े से हमें ये मिलेगा और ये मिलेगा ठीक है तो अगर आप जाओ time step equal to 2 पे तो मैं थोड़ा आगे बढ़ा के कर रहा हूँ सब कुछ तो ये हो गए मेरे 3 neuron और ये हो गए मेरे 2 neuron तो यहां से निकल के यहां गया यहां से निकल के यहां आया और यहां से निकल के यहां आया तो यहां से निकल के यहां आया और यहां से निकल के यहां आया और यहां से निकल के यहां आया बाइदे वे ये जो है वो ये वाला connection है time step 2 पे ठीक है तो हमारे पास अब ये वाला connection हो चुका है ये वाला भी हो चुका है ये वाला भी हो चुका है अब हम output पे बात करेंगे इसकी बात करेंगे और इसकी बात करेंगे तो now we are moving on to time step 3 time step 3 पे और मैं इसको थोड़ा सा और आगे बढ़ा रहा हूँ ठीक है यह जो connection है this is a 3 cross 3 connection और यह connection यह वाला है ठीक है उसके बाद यहाँ से निकलके यहाँ पे यह 3 cross 3 connection है और यह connection आपका यह वाला है ठीक है और फिर यह जो आपका 2 cross 2 connection है यह आपका यह वाला है ठीक है और obviously यह मैंने दिखाया नहीं है बट यह जो connection है यह आपका यह connection है और यहाँ पर इन दोनों के बीच में यह जो connection है यह आपका यह वाला connection है अब finally 3 time steps पूरे हो गए तो अब इस time step में हम क्या गरेंगे यहाँ पर output में एक sigmoid लगाके यहाँ पर अपना y hat निकाल लेंगे and that is this connection तो I hope you are able to understand कि first of all architecture कैसा है this is the architecture and how information is flowing in the system so यह मैंने आपको 3 time steps draw करके दिखा दिये ठीक है तो this is how information is flowing so यह सारे arrows इस architectural diagram में कहां पर है यह आपको समझ होने चाहिए ठीक है तो I hope कि यह पूरा part आपको clear हो गया so guys हम लोग को architecture समझ में आ गया अब हम लोग थोड़ा सा notation पढ़ेंगे so that आगे कल को अगर आपको यह और resources follow कर रहे हो तो आपको confusion ना हो so यहाँ पर मैंने एक example लिया है जहाँ पर हमारे पास इस तरह का एक architecture है जहाँ पर हमारे पास total मिला के time steps 4 है और हमने 3 hidden layers use किया है so this is the first layer this is the second layer and this is the third layer अब notation समझने के लिए सबसे पहले आपको यह याद रखना होता है कि आप since यह जो आपको structure दिखा ही दे रहा है screen पे यह एक 2D grid की तरह है तो यहाँ पर दो axis है एक है यह axis जिसको हम time axis बोलते है और T से represent करते है ठीक है और second यह axis है जिसको हम depth axis बुलाते है क्योंकि इससे हमें समझ में आ रहा है कि हमारा RNN कितना deep है और इसको हम लोग L से represent करते है L for layer कितने hidden layers है ठीक है अब मैं क्या करूँगा मैं किसी भी एक cell को उठा लूँगा जैसे कि मैं इस cell को उठा लेता हूँ और मैं इसको यहाँ पे draw कर लेता हूँ अब इसको नीचे से एक input मिल रहा है left से भी एक input मिल रहा है और यह दो output दे रहा है ठीक है तो एक बार हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि यह सारे inputs और outputs क्या signify कर रहे है तो सबसे पहले आप इस particular RNN cell को एक नाम देते हो तो नाम क्या होता है since it is a hidden unit तो आप इसको h बुलाते हो और since it is inside a two dimensional grid आप यहाँ पर इसको t से represent करते हो t for time कौन से time पह है जैसे यह time step 3 पह है और फिर यहाँ पे आप एक superscript मे l लिखते हो मतलब कौन से layer में है जैसे यहाँ पर यह second layer में है तो basically अगर आपको identify करना है कि यह कौन सा RNN cell है तो आप उसको यह लिखोगे h3 second layer ठीक है अगर आप से पूछा जाए यह कौन सा है तो आप लिखोगे h4 second layer ठीक है तो इस तरीके से first of all आप identify करते हो किसी particular cell को जब आप unfold कर रहे हो अपने deep RNN को अब यहाँ पर यह जो input है इसकी बात करते है पहले तो यहाँ पर जो input आ रहा है न वो इस से आ रहा है तो यह आपका बन जाता है ht because यह same time step पे है 3 but layer पिछले वाला है तो यहाँ पर आ जाएगा l-1 ठीक है I guess आप यह समझ पा रहे हो similarly अगर आप इस input की बात करो तो यह भी जो input है यह आ रहा है आपके पिछले time step से तो यहाँ पर आ जाएगा t-1 but यह है same layer में तो यहाँ पर आ जाएगा l htl calculate अगर आपको करना है by the way यह जो चीज है यही आपका htl है और यह चीज भी htl है ठीक है यह calculate कैसे होगा आप लिखोगे tan h because सारे के सारे rnn cells के अंदर जो activation function है वो tan h होता है अब यहाँ पर आपके पास दो weights है एक इसके corresponding और एक इसके corresponding ठीक है तो आप यह समझो कि यहाँ पर since there are three layers तो for every layer there will be this weight and there will be this weight ठीक है इस weight को अगर आप u बुलाते हो यू बुलाते हो और इसको अगर आप w बुलाते हो तो since हर layer का अपना w और u है आप उसको ऐसे represent करते हो ठीक है तो for any general RNN cell h t for layer l will become tan h of w of that layer multiplied by this is w multiplied by h t-1 l plus u l multiplied by this thing h t l-1 अब यहाँ पे आप bias add कर सकते हो and this is the general equation for any particular RNN cell ठीक है तो यह notation आपको याद रखना है उतना difficult notation नहीं है it's a simple notation but एक बार वो clarity आजाता है कि there are two axis time axis and depth axis तो सोचना आसान हो जाता है so guys हमने basic level introduction देख लिया deep RNN का उसके बाद हमने architecture भी discuss कर लिया so अब एक important point discuss करते हैं कि deep RNN आपको क्यों use करने चाहिए और कब use करने चाहिए ठीक है तो वीडियो की शुरुआत में मैंने आपको बोला था कि deep RNN को use करने के पीछे जो सबसे बड़ा motivation है वो है data के complex patterns को निकाल पाना समझ पाना तो एक बार उस point को थोड़ा अच्छे से discuss करते हैं so मेरे हिसाब से there are two main reasons why you should use deep RNN तो एक बार first point के बारे में बात कर रहे है first point है hierarchical representation so basically this is an example of deep RNN so यहाँ पर you can see कि हमारे पास multiple hidden RNN cells है तो क्या फाइदा होता है अगर आप इस तरीके से stack कर देते हो multiple layers में तो फाइदा क्या होता है फाइदा यह होता है कि आपके जो शुरू वाले layers है यह आपके data में बहुत ही like primitive जो features है उनको खोश निकालते हैं जैसे मालो आप product reviews का sentiment analysis कर रहे हो आपके users ने products का review लिखा है आप उसका sentiment analysis करना चाहते हो तो यह जो शुरू वाले layers है यह क्या करेंगे यह बहुत basic जो features हैं आपके data में जैसे कि words such as love hate amazing terrible अगर इस तरह के words दिखेंगे तो यह जो initial layers है यह लोग क्या करेंगे word by word level पे sentiment निकालने की कोशिश करेंगे primitive level पे जैसे जैसे आप थोड़े middle level पे जाओगे तो sentence level पे आप sentiment analysis निकालने की कोशिश करोगे जैसे की आपने एक phone खरीदा था और user ने लिखतिया audio is bad तो वो like sentence level पे जो आपके middle वाले layers हैं वो आपके review को समझने की कोशिश करेंगे और फिर जैसे जैसे आप higher side जाओगे उपर वाले layers में तो वो क्या करेगा वो overall review का जो sentiment है वो निकालने की कोशिश करेगा जैसे overall sentiment में लिखा है audio is bad but display is great overall I am happy तो वो आगे वाले जो layers है न वो तीनो sentences को समझ करके एक overall sentiment निकालने की कोशिश करेगा तो मेरे कहने का यह मतलब हुआ कि आपके data में एक hierarchy है तो वही hierarchy को न यह structure समझ पाता है शुरू वाले जो layers है वो बहुत primitive level पे like word level पे चीजों को समझने की कोशिश करते हैं बीच वाले जो layers है वो sentence या phrase level पे समझने की कोशिश करते हैं और आगे के जो layers है वो पीछे के information के basis पे अभी तक की समझ के basis पे overall sentiment समझने की कोशिश करते हैं तो यह जो data की hierarchy है सच में sentences और phrases और paragraphs ऐसे ही बनते हैं word से sentence बनता है sentence से paragraph बनता है तो यह जो hierarchy है आपके data में deep pronouns उसको capture कर पाते हैं तो this is why you should use deep pronouns ठीक है second जो reason है वो थोड़ा अलग है second reason में यहाँ पर मैंने लिखा है customization for advanced tasks so कल को let's say आप एक encoder decoder module बना रहे हो let's say ठीक है encoder decoder module बना रहे हो तो वहाँ पर आप चाह रहे हो कि आप attention mechanism use करो अब मुझे पता है मैंने आपको भी attention mechanism नहीं पढ़ा है but it's a famous thing तो माल लो आप attention mechanism और encoder decoder को यूज करके एक machine translation module बनाना चाहते हो जो language translate करके आपको देगा तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हो आप अपने encoder और decoder modules में you can use deep RNNs in fact google का जो machine translation tool है google translate उसमें deep RNNs यूज हुए भी है ठीक है तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि deep RNNs यूज हो रहे है to build advanced level architecture like encoder decoders with attention mechanism ठीक है तो this can be the second usage of आपका deep RNNs ठीक है तो यह तो समझ में आ गया कि हमें क्यूं यूज करना चाहिए deep RNNs अब हम लोग discuss करेंगे किस तरह के situations में आपको deep RNNs यूज करना चाहिए तो मैं आपको 3-4 scenarios बता रहा हूँ जहाँ पर आप prefer करोगे deep RNNs over single layer RNNs सबसे पहला है complex tasks अगर आपके पास जो टास्क है उसकी complexity high है तो वो एक ideal situation है जहाँ पर आप deep RNNs ट्राई करना चाहोगे मतलब कुछ examples हो गए let's say speech recognition यहाँ पर काफी use होता है या फिर एक और example हो गया machine translation जो अभी मैंने थोड़ी दर पहले आपको समझाया तो अगर आपका problem statement is complex you can or you should use deep RNNs second point है when you have large data sets this is one important point generally speaking आप deep RNNs तभी try out करते हो जब आपके पास काफी सारा data होता है because अगर आपके पास data कम है और आप अगर deep RNN use करोगे तो overfitting का chance हो जाता है तो जादा data is required third is if you have sufficient computation और computational resources मतलब आपके पास इतना processing power और computational power है कि आप actually deep RNNs का जो architecture उसको train कर पाऊ let's say आपके पास एक weak machine है तो फिर आपको deep RNN try नहीं करना चाहिए ठीक है because it would take a lot of time to train the model and lastly when you are not satisfied with simpler models let's say आपने एक single layer का RNN को train किया और आपको जो results मिल रहे हो satisfactory नहीं है आपका जो baseline model है वो उतना अच्छा results नहीं दे रहे है तो आप वहाँ पर as an improvement deep RNN को try out कर सकते हो तो ये basically एक तरह का guideline दिया मैंने आपको बाकिया आप use तो कहीं भी कर सकते हो but ये समझने के बाद आप थोड़ा educational I'm sorry educated तरीके से आप use कर पाऊगे deep RNN को तो guys अब हम लोग काफी कुछ समझ गया है deep RNN के बारे में तो let me show you a sample code जहाँ पर हमाँ आपको दिखाऊँगा कि आप deep RNN कैसे use कर सकते हो in Keras ठीक है तो मैंने बहुत simple सा एक dataset लिया है IMDB का जो sentiment analysis का dataset है जो built-in आता है Keras में तो हम उसी को use करने वाले है यहाँ पर मैंने सारी libraries import कर ली है यहाँ पर हम data को load कर रहे है using this function IMDB.loadData और हम 10,000 words पर gap कर रहे है यहाँ पर we are creating our train and test parts and यहाँ पर we are just restricting our data to a max length of 100 and we are doing a pad sequence यहाँ पर main चीज है so this is how you create a deep RNN so सबसे पहले हमने embedding layer यूज किया यह हम पास में भी यूज कर चुके है जब हमने RNN पढ़ा था और LSTM पढ़ा था तो यहाँ पर basically यह मतलब है कि हमें जो input मिल रहा है वो 10,000 words का मिल रहा है और हमारा जो output है उसमें हम क्या कर रहे है कि हम अपने हर word को एक 32 dimensional vector में represent कर रहे है every word will be represented as a 32 numbers का vector ठीक है यहाँ से main चे शुरू होती है यहाँ पर आपने अपना पहला hidden layer लगाया है और उसके बाद देखो फिर से आपने second hidden layer लगाया है जो पहला hidden layer है उसमें 5 units है और दूसरे वाले में भी 5 units है यहाँ पर आप 15 भी कर सकते थे कोई problem नहीं होती बट फिलाल मैंने same रखा है और last में there is a dense layer तो अगर मैं आपको इसका architecture समझाओ तो architecture is like this कि यहाँ से यह हमारा input layer है जहाँ से हमारे हर time step पे एक word अंदर आएगा और this is like 32 dimensional for each word is represented using 32 numbers तो एक बार में एक word आएगा मतलब 32 numbers आएगे तो this is 32 dimensional उसके बाद यहाँ पर मेरा RNN है जिसमें 5 nodes है ठीक है उसके बाद मेरा एक और RNN है जिसमें again 5 nodes है और फिर lastly मेरा एक normal node है जो sigmoid node है this is tanh this is also tanh and this is sigmoid and all of this is fully connected the only difference is कि this is a recurrent connection feedback loop ठीक है तो अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि यहाँ पर weights and biases कितने होंगे तो सबसे पहले तो अगर आप embedded layer की बात करो तो embedded layer में कितने weights होते है जितना आपका input dimension है और जितना आपका output dimension है input dimension है 10,000 और output dimension है 32 तो basically यह हो जाएगा 3,20,000 ठीक है यह हो गया embedding layer अब हम बात करते हैं इस वाले layer की तो यहाँ पर 32 है यहाँ पर 5 है तो यह connection हो गया 32 x 5 का फिर यह जो feedback connection है यह 5 x 5 है और फिर इन पाचों notes के एक-एक बायस हो गया तो 5 तो 32 x 5 हो गया 160 5 x 5 हो गया 25 और 5 हो गया तो this will become 190 तो embedded layer में 3,20,000 है simple RNN 1 वाला जो layer है उसमें 190 है अब हम बात करेंगे second वाले की इस वाले की तो यहाँ पर सबसे बहले तो इनके बीच में 5 x 5 का connection है उसके बाद यह वाला recurrent connection है तो यह भी 5 x 5 है और फिर यह 5 वाले से इसका 5 है तो this is 25 25 and 5 so basically this is 55 तो अगर आप बात करो simple RNN 2 की तो that is 55 अब बचा last में हमारा यह output layer which is this one तो यहाँ पर जो weights है यह 5 x 1 है और इसका एक बायस हो गया तो this is 5 plus 1 6 तो अगर आप dense layer की बात कर रहे हो तो this is 6 तो यह हमारे total weights and biases हो गए 3,20,195 और 6 let's check that so you can see 3,20,195 और 6 तो यह समझना बहुत जरूरी है अब यहाँ पर एक चीज़ और है यह return sequences जो होता है आपको अपने सारे के सारे layers का true रखना पड़ेगा except your last hidden layer ठीक है क्यों मैं आपको बताता हूँ तो आप क्या कर रहे हो आपके पास इस तरीके से पहला layer है यहाँ से आपको input मिल रहा है 32 dimensional this is the flow बट अब आपको अगले वाले layer को भी तो input देना है तो अगले वाले layer को input पिछले वाले layer से मिल रहा है तो यह जो arrows है न यह तभी information flow हो पाएगा जब यहाँ पे return sequences equal to true रखोगे अगर आप इसको false कर दोगे तो यह connection break हो जाएगा और आपका simple RNN काम नहीं करेगा and that is why आप last वाले में इसको true नहीं रख रहे हो because last वाले में आपको सिर्फ last time step से output चाहिए that is why आपने यहाँ पर return sequences true नहीं रखा अब अगर आपकी सी ऐसी problem पे काम कर रहे होते जहाँ पे आपको actual output layer में हर time step पे output चाहिए होता तो आप वहाँ पे भी यह रख सकते थे I hope आपको समझ में आ गया so this was the main difference बाकी सब कुछ बिल्कुल सेम है आगे मैंने model को compile किया है और फिर model को train किया है अब यहाँ पर accuracy वगएर हम discuss नहीं कर रहे हैं because वो हमारा goal नहीं है मुझे बस आपको दिखाना था कि आप केराज में build कैसे कर सकते हो एक deep RN ठीक है तो वो आपने सीख लिया अब I would recommend आप आगे जा करके इसको किसी proper dataset के उपर apply करके देखो कि फायदा होता है कि नहीं but yeah I just explained how to use deep RN in केराज so guys अब मैं आपको best बात बताता हूँ deep RNN की deep RNN की best बात यह है कि यह जो आपने अभी architecture सीखा जहां पर आप एक RNN के उपर दूसरे RNN को stack कर सकते हो यह concept सिर्फ simple RNN पर ही applicable नहीं है इसको आप बाकी के RNN architectures के उपर भी apply कर सकते हो which means कि आपने LSTM पढ़ा आप चाहो तो deep LSTM भी बना सकते हो जहां पर आप एक LSTM के उपर दूसरे LSTM को stack कर सकते हो and हमने GRUs भी पढ़े थे आप similarly deep GRUs भी बना सकते हो और in fact अगर आप बात करो practical deep learning की तो most of the times आपको यही दिखाई देगा कि लोग यह deep RNN का जो concept है उसको या तो LSTM के साथ यूज करते हैं या फिर GRUs के साथ यूज करते हैं simple RNN के साथ generally use नहीं किया जाता because जो problems थी vanishing, exploding, gradient की वो deep RNNs के साथ भी दिखाई देती हैं तो I'll just show you the code कि how can you create like this was our model जहां पर हमने एक deep RNN बनाया था बस यहां पर अगर आप simple RNN के बदले LSTM यूज कर दो तो यह आपका एक deep LSTM बन गया ठीक है और similarly अगर आप LSTM के बदले GRU लेर यूज कर दो तो फिर यह आपका एक deep GRU बन गया ठीक है तो I would recommend एक data site उठाओ वहां पर आप experiment करके देखो single RNN को deep RNN को, single LSTM को, deep LSTM को, single GRU को, deep GRU को और अपना जो भी आपके results आ रहे हैं उनको आप kind of document करो समझने की कोशिश करो, चीज़े कैसे काम कर रही है back propagation और यह सारे concepts बिल्कूल वैसे ही काम करते हैं, थोड़ा सा और difficult हो जाता है, because यहां पर अगर आप notice करो तो, since यह grid structure बन जाता है, तो जो gradients हैं, वो किसी भी रस्ते flow कर सकते हैं किसी भी रस्ते flow कर सकते हैं, like आप यहां से इस तरीके से भी पहुँच सकते हो यहां से इस तरीके से भी पहुँच सकते हो तो वो थोड़ा से ज़ादा difficulty calculation but the good part is कि Keras जैसी library internally वो handle कर लेती है by forming a computation graph तो वो हमारा concern नहीं है हमारा concern है to understand the concept and apply it इसके साथ साथ आप dropouts और इस तरह के concepts भी इस्तमाल कर सकते हो nothing changes बस आपने complexity थोड़ी सी बढ़ा दी ठीक है so अगर हम बात करें disadvantages की तो दो ही major disadvantages है पहला since आप complexity बढ़ा रहे हो अपने neural network का तो overfitting का tendency थोड़ा बढ़ जाता है तो आपको carefully अपने neural network को design करना है dropouts, regularization जैसा techniques सही से इस्तमाल करना है और learning rate वगरा carefully set करना है weight initialization भी matter करता है तो यह सब चीज़े आपको देख के करना है नहीं तो overfitting का chances है which basically means training data पर result अच्छा आने लगेगा test data पर नहीं आएगा and the second problem is जो training time है model को train करने में जो time लग रहा है वो बढ़ जाता है especially if you are working on a large data set since आपने अपने neural network में parameters बढ़ा दिये उनको train करना will be difficult because आपको उतने जादा parameters के लिए back propagation perform करना है derivatives calculate करना है update करना है this might take some time ठीक है तो these are the two major disadvantages but as I said अगर आपका simple RNN से काम नहीं चल रहा है तो you should definitely try out deep RNNs ठीक है और deep RNNs में भी I would recommend going for deep LSTMs and deep GRUs so yeah that was the video guys I just gave you an introduction on deep RNNs और काफी detail में समझाने की कोशिश की अब आपका काम है जो knowledge आपने इस वीडियो से गें किया है उसको आप practically किसी data set पे apply करो और जो भी आप सीखो उसको कहीं पे document करो ठीक है अगर वीडियो पसंद आया तो like करना और अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है please do subscribe मिलते हैं next वीडियो में बाई